Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे river system को ही, अपवाह तंत्र को ही। इससे पहले पार्ट वन हो चुकी है, जिस किसी ने भी नहीं देखा है आप लोग उस क्लास को ज़रूर से लगा लीजिएगा। MCQ फॉर्म में यहाँ पर हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो अपना सेल्फ इवैल्यूएशन करना है। तो पार्ट वन में हमने ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस करे थे, तो अभी हम लोग ट्वेंटी सिक्स से कंटिन्यू करेंगे। I hope कि आपका प्रैक्टिस यहाँ पर अच्छे से हो जा रहा है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, यहाँ से अभी कंटिन्यू करने वाले हैं और सेशन को शेयर कर देना ताकि और भी बच्चे को हेल्प हो सके, ठीक है। और आप भी पढ़े, साथ में आपके जो फ्रेंड्स हैं वो भी पढ़ें, ओके। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी का उद्गम केंद्र उद्गम केंद्र जो है अमरकंटक पहाड़ी है? ऑप्शन है दक्षिणी कोयल, औरंगा, पुनपुन और सोन नदी। तो करेक्ट आंसर होगा इसका ऑप्शन डी, जो कि है सोन नदी। तो सोन नदी के बारे में डिटेल से थोड़ा सा यहाँ पर हम लोग समझते हैं। सोन नदी जो है अमरकंटक पहाड़ी से निकलती है, उसका जो उद्गम केंद्र है। तो ये कहाँ पड़ता है? ये जो है ना एमपी में पड़ता है, मध्य प्रदेश, ठीक है। मध्य प्रदेश की मैकाल श्रेणी जो है, मैकाल श्रेणी की अमरकंटक पहाड़ी से ये निकलती है और इसकी जो कुल लंबाई है वो सात सौ अस्सी किलोमीटर है। इसको आप नोट डाउन कर लेना, ठीक है। जो भी मैं एक्स्ट्रा पॉइंट बताऊंगी उसको आप नोट डाउन जरूर से कर लेना ताकि आपको हेल्प हो सके और उससे रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन पूछा अगर पूछे ना तो आप तुरंत आंसर कर पाओ। ये चीज़ अपने माइंड में सेट करके रखना है। तो सोन नदी के बारे में चलिए आगे भी देखते हैं, इतना हो गया यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, झारखंड राज्य से उत्तर प्रदेश की सीमा कौन सी नदी निर्धारित करती है? सोन नदी, गंगा नदी, मयूराक्षी नदी और कन्हार नदी। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए हो जाएगा, जो कि सोन नदी है, ठीक है। सोन नदी में क्या होता है कि सुनहरी रेत, इसमें जो सुनहरी रेत के या फिर आप कह सकते हैं सोने के कण इसमें पाए जाते हैं, इसीलिए ना इसका और भी उपनाम है, ठीक है। सोन नदी के जो उपनाम है इसको आप नोट डाउन कर लेना। सबसे पहला आप लोग लिखना सोनभद्र भी कहा जाता है, ठीक है। और नेक्स्ट है हिरण्य हिरण्यवाह भी कहा जाता है। सोन नदी का दो उपनाम है, एक तो सोनभद्र है और दूसरा है हिरण्यवाह नाम से भी इसको जाना जाता है, ठीक है। तो फिर नेक्स्ट देखते हैं question number twenty eight. Question number twenty eight से पहले सोन नदी की जो सहायक नदियां हैं उसको हम देख लेते हैं। तो इसकी सहायक नदियां कौन कौन है सोन नदी की? एक तो आप लिखना यहाँ पर उत्तरी कोयल है और कन्हार नदी, इसकी दो सहायक नदियां हैं, ठीक है। उत्तरी कोयल आ, हाँ उत्तरी कोयल होगा यहाँ पर और कन्हार नदी। नेक्स्ट है ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन, बूढ़ी नदी किस नदी की सहायक नदी है?
इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, जो कि है उत्तरी कोयल। बूढ़ी नदी जो है ये उत्तरी कोयल की सहायक नदी है। तो यहाँ पर हम लोग उत्तरी कोयल नदी जो है इसके रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर एक पॉइंट आप ऐड करना, बूढ़ा घाघ जलप्रपात जो है ना वो इसी नदी पर बनाया गया है और इसकी दो सहायक नदियां हैं, एक है औरंगा और दूसरी है अमानत। सहायक नदियां इंपॉर्टेंट है और उसके जो उपनाम है ये भी इंपॉर्टेंट है, तो इसको नोट डाउन कर लेना आप सभी। नेक्स्ट है ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन, औरंगा और अमानत किसकी सहायक नदियां हैं? देखिए इससे पहले क्वेश्चन में ही आंसर मैं बता दी थी और ये JSSC 2016 में पूछा गया है। तो औरंगा और अमानत जो है ना ये उत्तरी कोयल की दो सहायक नदियां हैं। नेक्स्ट है question number thirty, Betla national park के समीप से कौन सी नदी प्रवाहित होती है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, बूढ़ी या फिर बूढ़ा घाघ इसको कहते हैं। उत्तरी छोटा नागपुर पठार से निकलने वाली किस नदी को निरंजना या फिर लीलाजन कहते हैं? इंपॉर्टेंट है। देखिए उपनाम याद करना बहुत ही जरूरी है। अभी जो एग्जामिनर है जो क्वेश्चन सेट करता है ना वो थोड़ा हटके करता है, मेन river से नहीं पूछता है, वो थोड़ा सहायक नदियाँ या फिर उपनाम जो होते हैं इससे वो क्वेश्चंस बना रहे हैं, ठीक है। तो देखिए उत्तरी छोटा नागपुर पठार से निकलने वाली किस नदी को, कौन सी नदी है जिसको निरंजना या निरंजना या फिर लीलाजन कहते हैं, तो वो कौन सी नदी है यहाँ पर बताना है। तो करेक्ट आंसर होगा इसका फल्गु नदी, और ये बहती हुई बिहार में चली जाती है, ठीक है। और इसी नदी को, ये जो फल्गु नदी है इसी को अंतः सलीला के नाम से भी जाना जाता है। और इस नदी की जो चौड़ाई है ना, बिहार में आपको एक जगह मिलेगा, गया जगह मिलेगा, वहाँ पर इसकी चौड़ाई बहुत अधिक है, ठीक है। गया के निकट में सबसे अधिक इसकी चौड़ाई है। नेक्स्ट है थर्टी टू नंबर क्वेश्चन, किस नदी की उत्पत्ति पांच जा पांच जलधाराओं से मिलकर होती है? कौन सी नदी है जो पांच जलधाराएं मिलती है और उसकी उत्पत्ति होती है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी चानन। और इसी चानन नदी को पंचानन भी कहा जाता है, तो इसको आप ध्यान रखेंगे, ओके, याद रखेंगे। और ये नदी जो है ना ये कहाँ से निकलती है? छोटा नागपुर पठार से ये नदी जो चानन या फिर आप कह सकते हैं पंचानन नदी छोटा नागपुर पठार से ये निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री नंबर, निम्नलिखित में से किस नदी को कीकट और वमागधी के नाम से भी जाना जाता है? देखिए उपनाम बहुत जरूरी है, ठीक है ना। कीकट और बमागधी के नाम से कौन सी नदी को जाना जाता है? JSSC 2017 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, इसका ऑप्शंस देख लेते हैं, औरंगा, पुनपुन, सकरी या फिर फल्गु। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा पुनपुन नदी, ठीक है।
नेक्स्ट है thirty four number question, Chota Nagpur पठार से निकलने वाली पुनपुन नदी किसकी सहायक नदी है? तो देखिए एक river आ रहा है उससे रिलेटेड एक दो दो तीन क्वेश्चन यहाँ पर मिल जा रहे हैं, ठीक है। जैसे कि पुनपुन नदी की बात हुई है, पुनपुन नदी कहाँ से निकलती है पूछा जाए तो ये छोटा नागपुर पठार से निकलती है। और ये किसकी सहायक नदी है? पुनपुन नदी जो है ये किसकी सहायक नदी है? सोन नदी, फल्गु, उत्तरी कोयल या फिर गंगा? तो करेक्ट आंसर होगा गंगा नदी की सहायक नदी कौन है? पुनपुन नदी है। और ये कहाँ से निकलती है? तो छोटा नागपुर पठार से निकलती है। इस तरह से रिलेट करके पढ़ेंगे ना तो आपका मल्टीपल टाइम रिवीजन हो जाएगा, तो वो माइंड में सेट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty five number question, Kiul नदी झारखंड के आ, किस जिले से निकलती है? तो ये पंचायत सचिव 2018 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। झारखंड के कौन से जिले से निकलती है? हजारीबाग, गढ़वा, गिरिडीह या फिर पूर्वी सिंहभूम से? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये जो नदी है ना ये गिरिडीह जिले से निकलती है। देखिए मैं आपको इससे पहले जो पार्ट वन की क्लास थी उसमें भी बताई थी कि आप ना एक बार झारखंड के मैप को ज़रूर से देख लें, निहार लें और जान लें कि कितने प्रमंडल हैं, कितने ज़िले हैं और कौन सा ज़िला कहाँ पड़ता है। ये लोकेशन आपको एग्जैक्ट आपके माइंड में सेट होना चाहिए, तभी आप जल्दी इमेजिन कर पाएंगे और रिलेट कर पाएंगे, ठीक है। वैसे में क्या होता है ना कि आप इजीली मतलब अंडरस्टैंड कर पाएंगे कि हाँ गिरिडीह कहाँ पर है। गिरिडीह नाम सुन के ही आपको मन में मतलब आ जाना चाहिए कि कौन सा प्रमंडल में पड़ता है, ये सब चीज़ माइंड में घूमना चाहिए, ठीक है। ऐसे नहीं कि क्यूल नदी का ये क्वेश्चन है तो गिरिडीह बस याद कर लिए ख़त्म, ऐसे नहीं करना है, ठीक है। तो वो आपको वीडियो मिल जाएगी, इसी चैनल पर मैं अपलोड की हूँ, तो वहाँ से भी देख सकते हैं, वरना तो यूट्यूब में बहुत सारे जो टीचर्स हैं वो पढ़ाए हुए हैं, आप कहीं से भी कर लीजिए, लेकिन आपको करना है, ये होमवर्क है। नेक्स्ट है twenty sorry thirty six number question, Burha Ghagh जलप्रपात झारखंड के किस जिले में स्थित है? अभी मैं अभी अभी मैं यहाँ पर जिला बताऊंगी तो आपको माइंड में होना चाहिए कि कहाँ पर है, ठीक है। तुरंत क्लिक करना चाहिए कि कौन सा जिला होगा, ओके। तो बूढ़ा घाघ जलप्रपात जो है ये लातेहार जिले में है। लातेहार जिले से कौन सी नदी निकलती है, ये होमवर्क है, आप मुझे कमेंट करके बताना कि कौन सी नदी यहाँ पर निकलती है। और इसकी लंबाई हम लोग देख लेते हैं। बूढ़ा घाघ जलप्रपात के बारे में यहाँ पर एक दो चीज़ देख लेंगे, लंबाई कितनी है इसकी। ये जो है ना बूढ़ा घाघ जलप्रपात चार सौ पचास फीट इसकी ऊंचाई है, ठीक है। नेक्स्ट है थर्टी सेवन नंबर, झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? सबसे ऊंचा जलप्रपात तो वो कौन सा है? ऑप्शन ए हो जाएगा बूढ़ा घाघ जलप्रपात। इससे पहले जिसे मैं बताई थी कितनी इसकी ऊंचाई है, तो ये 450 फीट ऊंची ऊंचा जो है जलप्रपात है ये। नेक्स्ट है thirty eight number question, Hundru जलप्रपात झारखंड की किस नदी पर स्थित है? Important क्वेश्चन है, JSSC 2016 में ये पूछा गया है।
तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी हो जाएगा स्वर्ण रेखा। देखिए पार्ट वन में मैं बहुत ही अच्छे से आपको बताई हूँ स्वर्ण रेखा नदी के नदी के बारे में, ठीक है ना। ये एकमात्र ऐसी नदी है जो किसी की भी सहायक नदी नहीं है और ये डायरेक्ट बे ऑफ बंगाल यानी कि बंगाल की खाड़ी में गिरती है। देखिए जो क्वेश्चंस हम लोग कर लिए हैं ना, उसको अगर यहाँ पर आपको ऑप्शंस भी देखने को मिल रहे हैं तो तुरंत माइंड में क्लिक कीजिए, अच्छा ये जो है इसकी कोई सहायक नदी नहीं है और इसकी सहायक नदी है, स्वर्ण रेखा की सहायक नदी है, लेकिन स्वर्ण रेखा जो है ये किसी की सहायक नदी है नहीं है। ये सब चीज़ माइंड में घूमना चाहिए, ठीक है। तो हुंडरू जलप्रपात की यहाँ पर बात हुई है, तो ये जो जलप्रपात है कितना इसका ऊंचा है, ऊंचाई पर है ये, तो लिख लीजिएगा 320 फीट ऊंचा जलप्रपात है। ओके, नेक्स्ट है 39 नंबर क्वेश्चन, मोतीझरा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? औरंगा, सकरी, अजय या फिर क्यूल। 39 का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी अजय नदी, ठीक है। और अजय नदी किससे मिलती है ये सब चीज़ मैं बताई हूँ, तो ये गंगा नदी से जाकर के मिल जाती है। और जो ये मोतीझरा जलप्रपात है इसका, इसकी ऊंचाई कितनी है, ठीक है, तो यहाँ लिख लीजिएगा 150 फीट ऊंचा जलप्रपात है। ये जो मोतीझरा जलप्रपात है ऊंचाई भी पूछा जा सकता है आपसे, तो 150 फीट ऊंचा है। नेक्स्ट है 40 नंबर क्वेश्चन, किस जलप्रपात के बारे में कहा जाता है कि इसकी बूंदें मोतियों के समान दिखाई देती है? तो देखिए सुखलदरी जलप्रपात, सदनी घाघ, हिरनी घाघ या फिर मोतीझरा। तो आपको यहाँ क्वेश्चन में ही आंसर दिया हुआ है, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी जो कि है मोतीझरा जलप्रपात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसरी जलप्रपात किस जिले में स्थित है? धनबाद, गिरिडीह, बोकारो या फिर जामताड़ा। ये जो जिले हैं ना, बोकारो, धनबाद, गिरिडीह, जामताड़ा, ये सब माइंड में होना चाहिए कि भाई कहाँ पर है, ठीक है ना। बार बार इसलिए बोल रही हूँ ताकि आप पढ़ लो जा कर के, वो सेशन लगा लो एक बार। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी गिरिडीह होगा। नेक्स्ट है 42 नंबर क्वेश्चन, और उसरी ये जो जलप्रपात है ऊंचाई कितनी है, कितन, इसकी ऊंचाई होगा, ऊंचाई जो है वो ये 40 फीट ऊंचा पर ये जलप्रपात है। नेक्स्ट है 42 नंबर, जोन्हा या गौतम धारा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो इसका करेक्ट आंसर होगा रारू। और ऊंचाई इसकी कितनी है, 150 फीट ऊंचा जो है ये जलप्रपात है। ये जो रारू नदी है ये रांची जिले में पड़ता है और यहाँ पर भगवान बुद्ध ने स्नान किया था, इसीलिए इसको जोन्हा नदी को ही, जोन्हा ये जो जलप्रपात है, नदी नहीं है जलप्रपात है, इसको गौतम धारा जलप्रपात के नाम से भी जाना जाता है।
Important पॉइंट्स को आप लिख लेना, इसलिए मैं यहाँ पर बता रही हूँ। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, किस जलप्रपात को गौतम धारा के रूप में भी जाना जाता है क्योंकि भगवान बुद्ध ने वहाँ स्नान किया था? JSSC 2016 का ये क्वेश्चन है, तो इसका करेक्ट आंसर आपको पता ही है, अभी जस्ट मैं बताई। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा? जोन्हा जलप्रपात। यहीं पर भगवान बुद्ध ने स्नान किया था, इसलिए गौतम धारा जलप्रपात के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन। यहाँ पर आपको हल्का धुंधला दिख रहा होगा, लेकिन मैं यहाँ पढ़ रही हूँ तो उसे भी आप सुन सकते हैं। झारखंड में निम्नलिखित में से किस नदी से प्रसिद्ध दसम जलप्रपात बनता है? कौन सा नदी है जिसमें दसम जलप्रपात बनता है? JSSC 2015 का यह क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, जो कि है कांची नदी होगा। नेक्स्ट है फोर्टी फाइव नंबर, सदनी घाघ जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? ये जलप्रपात है सदनी घाघ, ये कौन से नदी पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा शंख नदी पर। नेक्स्ट है फोर्टी सिक्स नंबर, रजरप्पा जलप्रपात झारखंड के किस जिले में स्थित है? ये आप सभी को पता ही होगा, हजारीबाग, कोडरमा, रामगढ़ या फिर रांची। तो इसका correct answer option C Ramgarh जिले में रजरप्पा जो जलप्रपात है वो स्थित है। फोर्टी सेवन देखिए, रजरप्पा जलप्रपात किन दो नदियों के संगम पर ये स्थित है? ठीक है, कौन से दो नदियों के संगम पर ये स्थित है ये बताना है यहाँ। फोर्टी सेवन का करेक्ट आंसर होगा दामोदर और भेड़ा। भेड़ा को ही भैरवी नदी के नाम से जाना जाता है। आपका यहाँ पर एक होमवर्क होगा, जो दामोदर नदी है ये कहाँ से निकलती है ये बताना है, और झारखंड के कौन-कौन से जिले से होकर के गुजरती है ये चीज़ भी आपको कमेंट सेक्शन में बताना होगा। नेक्स्ट है फोर्टी एट नंबर क्वेश्चन, झारखंड का प्रसिद्ध गर्म जलकुंड सूरजकुंड किस जिले में अवस्थित है? 2007 का ये क्वेश्चन है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी हजारीबाग। और हजारीबाग से कौन सी नदी निकलती है ये भी कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताना, क्योंकि ये सब जो क्वेश्चन है ना मैं पार्ट वन में आपको बहुत ही अच्छे से बताई हूँ, इसलिए मैं यहाँ पर होमवर्क दे रही हूँ। और जिस किसी ने भी उस क्लास को नहीं लगाया है आप जाकर उसे भी देख लेना और भी अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है सेकंड लास्ट, ताता पानी गर्म जलकुंड राज्य के किस जिले में स्थित है? देखिए इससे पहले क्या था, ये सूरज कुंड गर्म जलकुंड सूरज कुंड किस जिले में स्थित है, तो वो हजारीबाग हुआ था। और फोर्टी नाइन का फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी होगा लातेहार। लास्ट क्वेश्चन है फिफ्टी नंबर, हुटार गर्म जलकुंड किस नदी बेसिन क्षेत्र में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए होगा उत्तरी कोयल। ठीक है, तो हम लोगों ने फिफ्टी क्वेश्चंस और ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, इनको हम लोगों ने कवर किया यहाँ पर। और अपने दोस्तों में ज़रूर से शेयर कर देना ताकि वो भी जाने और पार्ट वन देख लेना जिस किसी ने भी नहीं देखा है, और आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और एक लाइक और शेयर कर देना। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट, कोई भी एक टॉपिक लेंगे उससे रिलेटेड MCQs को करेंगे। तो।